नमस्कार, मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Spice Magic में। आज हम बनाने वाले हैं Veg Hakka Noodles. बहुत बार ऐसा होता है कि डेली रूटीन के खाना खा खा के हम बोर हो जाते हैं और कुछ अलग खाना चाहते हैं। बच्चे भी NOODLES वगैरह ज़्यादा पसंद करते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो लीटर पानी, उसमें एक चम्मच oil डाला है। आज मैं चिंग्स के दो packet Veg Hakka Noodles बनाने वाली हूँ, क्योंकि एक में हमारे घर में कुछ नहीं होने वाला, इसलिए मैं आज दो बनाऊंगी। अब पैकेट को कट करके हम बॉइलिंग वाटर में ऐड करेंगे नूडल को। ध्यान में रखना है जब तक पानी बॉयल ना हो तब तक हमें नूडल ऐड नहीं करना है, और डालने के बाद ही हाई फ्लेम में हमें इसे दो मिनट तक पकाना है। आप 80% ही नूडल को पकाओगे, ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा पक गया तो वो चिपचिपा हो जाएगा और हमारी नूडल अच्छी नहीं बनेगी। इस तरह से हमें पका लेना है। देखिए थोड़ा थर्टी सेकेंड के बाद हमारे नूडल कैसे खुल गए हैं, आपस में चिपकेंगे नहीं। आपने oil डाला है तो ये चिपकेंगे नहीं। देखिए पक के तैयार है। अब इसे हम छान लेंगे और ठंडे पानी डाल के इसको कुकिंग प्रोसेस इसका हम रोक देंगे और दो चम्मच oil डालेंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद ही हम oil ऐड करेंगे और इस तरह से मिक्स कर देंगे, जिससे हमारे नूडल आपस में चिपकेंगे नहीं। जब तक नूडल ठंडा हो रहा है तब तक हम वेजिटेबल्स तैयार करते हैं। चलिए इसके लिए मैं सबसे पहले पत्ता गोभी लूँगी, जो मैंने एक बाउल लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। एक onion लिया है जिसको लंबा कट किया है, चार से पाँच beans, एक गाजर लिया है मैंने ऑरेंज वाली जो लंबे लंबे स्लाइस में कट कर ली है, और तीनों कलर के कैप्सिकम। आप कम ज़्यादा कैप्सिकम ले सकते हो। थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए cabbage रखेंगे हम साइड में। एक पोट पूरा लहसुन, अदरक, मिर्च, इसको अच्छे से साफ कर लेंगे और क्रश कर लेंगे। इस तरह से पूरे नूडल में अच्छा टेस्ट आएगा, आपको हर बाइट में लहसुन अदरक का अच्छा टेस्ट रहे मिलेगा। तो चलिए सॉसेस हम देख लेते हैं क्या क्या यूज करने वाले हैं। मैं tomato ketchup यूज कर रही हूँ, चिंग्स का shezwan chutney यूज करने वाली हूँ, दो चम्मच ये भी यूज करूँगी, इससे अच्छा टेस्ट आता है shezwan chutney का और NOODLES में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, आप यूज करके ज़रूर देखें। दो चम्मच हम red chili sauce भी यूज करेंगे, green chili sauce भी यूज करने वाले हैं और थोड़ा सा विनेगर भी हम यूज करेंगे, डार्क soy sauce भी यूज करने वाले हैं। ये सब NOODLES में, हक्का NOODLES में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं एक लोहे की कढ़ाई लूँगी। आप चाहो तो, आपके पास नहीं है तो आप आ, सिंपल कढ़ाई में भी बना सकते हो। तो चलिए oil थोड़ा ऐड करेंगे क्योंकि हमारे पास वेज ही ज़्यादा हैं, NOODLES दो पैकेट है, उस हिसाब से हम oil अपने हिसाब से ऐड करेंगे, कम ज़्यादा चलता है इसमें।
फिर इसमें हम थोड़ा सा onion और beans को थोड़ा दस सेकेंड के लिए पकाएँगे और लहसुन अदरक हमने जो क्रश करके डाला था उसको भी दस सेकेंड के लिए सिर्फ़ पकाना है, उसका कच्चापन थोड़ा सा चला जाता है। और फिर उसके बाद हम सारे वेजिटेबल्स एक साथ ऐड कर देंगे। वेजिटेबल्स को ज़्यादा noodles में नहीं पकाना है, इसको एक मिनट तक हाई फ्लेम में हम थोड़ा सा इसको पकाएँगे। इसका वेजिटेबल का क्रंच हमें नूडल में चाहिए, इसलिए ज़्यादा पकाना नहीं है और इस टाइम पे नमक नहीं डालना है। अगर वेजिटेबल्स बनाते समय इस टाइम पे हम नमक डालेंगे तो वेजिस वेजिस अपने पानी छोड़ देंगे। तो अभी हमें नमक यूज़ नहीं करना है, नूडल डालने के बाद यूज़ करना है। तो चलिए वेजिटेबल को ज़्यादा नहीं पकाना है, हम उसका क्रंच चला जाएगा। noodles ठंडे हो चुके हैं, देखिए खिला खिला है। shezwan chutney हम दो चम्मच डालेंगे, red chili sauce दो चम्मच डालेंगे, टेबल स्पून है ये हमारा। एक बड़ी चम्मच हम green chili sauce डालेंगे, आप चाहो तो कम ज़्यादा ले सकते हो। एक चम्मच हम soy sauce यूज़ करेंगे और दो बड़ी चम्मच हम tomato ketchup यूज़ करेंगे। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। और अभी तक हमने नमक यूज़ नहीं किया है। अब इस स्टेज पे मैं दो चम्मच नमक डालूँगी। नमक डालने के बाद हमें फ्लेम लो नहीं करना है, हाई फ्लेम में हमें सारे noodles को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरह से हम अलग करते हुए सारे नूडल को मिक्स करेंगे। Veg hakka noodle all time favourite dish है हमारे घर में, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। जो हमने cabbage साइड में रखा था उसको अच्छे से उसमें ऊपर से गार्निश करेंगे और देखिए इसका लुक कितना शानदार आया है। इस तरह से खिले खिले और वेजिटेबल से लोडेड Veg Hakka noodle बनाइए और खाइए, खिलाइए। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.